Hi friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, आज की video में मैं आपको मिथुन चक्रवर्ती की दो ऐसी unreleased फिल्मों के बारे में बताने वाली हूं, जिसमें अपने handsome and very smart hero Mithun Chakraborty के साथ में Bollywood की मस्त मस्त girl Raveena Tandon screen share करने वाली थी। तो हमेशा की तरह आज का video भी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए guys, let's begin this. तो फ्रेंड्स, मिथुन और RAVEENA TONDON के साथ की सबसे पहली फिल्म होने वाली थी 1992 में आने वाली फिल्म vajra. जी हाँ फ्रेंड्स, इस फिल्म में मिथुन और RAVEENA TONDON को एक साथ कास्ट किया गया था और इस फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती और RAVEENA TONDON के साथ ही साथ राहुल रॉय एंड शिल्पा शिरोडकर भी फिल्म में मौजूद थे। और ये बात है ईयर 1992 की, जबकि इस फिल्म को अनाउंस किया गया था। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे डायरेक्टर हैरी बवेजा जी। और अब अगर बात करें इस फिल्म से जुड़े कुछ यूनिक और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स की, जो कि इस फिल्म को बेहद अलग और खास बना रहे थे, तो एक तो इस फिल्म में हमें मिथुन और RAVEENA TONDON का पेयर एक साथ दिखने वाला था। और अगर देखा जाए तो Bollywood लवर्स के लिए यही बात इस फिल्म को सबसे अलग बना रही थी। और इसके अलावा आशिकी फेम राहुल रॉय और शिल्पा शिरोडकर, जो कि ऑलरेडी मिथुन के साथ बहुत सारी फिल्मों में देखी जा चुकी हैं, इन सबके कॉम्बिनेशन से ये फिल्म अपनी पोटेंशियल वैल्यू को काफी हद तक की बढ़ा रही थी। मगर अनाउंसमेंट के बाद ये फिल्म फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से शूटिंग फ्लोर तक की नहीं पहुंच पाई और इस फिल्म को बनाने का आइडिया हमेशा हमेशा के लिए ड्रॉप कर दिया गया। और गाइस, मिथुन और RAVEENA TONDON के साथ की दूसरी unreleased फिल्म थी agni saugandh. जी हाँ फ्रेंड्स, vajra फिल्म के बाद इस फिल्म में दूसरी बार मिथुन के साथ RAVEENA TONDON स्क्रीन शेयर करने वाली थी। और साथ ही साथ इस फिल्म में अनुपम खेर, फरीदा जलाल, मोहन जोशी, शक्ति कपूर, जॉनी लीवर और लक्ष्मीकांत बेर्डे जैसे कलाकार भी मौजूद थे। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे के आर रेड्डी और इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे डी एन जोशी। तो गाइस, ये बात है ईयर 1996 की, जबकि इस फिल्म को अनाउंस किया गया था। और अब अगर बात करें इस मूवी से जुड़े कुछ बेहद इंटरेस्टिंग और यूनिक पॉइंट्स की, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि इस फिल्म में RAVEENA TONDON और मिथुन का आइकॉनिक पेयर vajra फिल्म के बाद फिर से इस फिल्म में सिल्वर स्क्रीन पर एक साथ देखने को मिलने वाला था। और सिने लवर्स के लिए इन दोनों को किसी फिल्म में एक साथ में देखना किसी जबरदस्त ट्रीट से कम नहीं था। मगर अनफॉर्चुनेटली ये फिल्म अनाउंसमेंट के बाद कभी भी शूटिंग फ्लोर तक पहुंच ही नहीं पाई और किसी अननोन रीजन की वजह से इस फिल्म को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया।
और इस तरह से हम लोग फिर से vajra movie की तरह agni saugandh फिल्म में भी mithun chakraborty और raveena tandon के आइकॉनिक पेयर को सिल्वर स्क्रीन पर एक साथ देखने से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह गए। तो गाइस, आप सभी को क्या लगता है कि अगर mithun और raveena tandon की ये दोनों फिल्में उस समय बन करके रिलीज होती तो ये बॉक्स ऑफिस पर क्या mithun और raveena tandon के चाहने वालों के लिए एक सौगात होती या नहीं, और ये फिल्में धमाल मचाती या नहीं? हो सके तो मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगर ये video आपको पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you very much.